हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नाइस कंप्यूटर के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि सीटेट का सर्टिफिकेट आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, अगर आपने सीटेट परीक्षा क्वालिफाई कर ली है, वो चाहे प्राइमरी स्तर की हो या जूनियर स्तर की, तो आप कैसे अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे, कैसे निकाल पाएंगे। जैसे कि अभी तक क्या होता था कि जो आपका पेपर होता था, पेपर होने के बाद सर्टिफिकेट आपका बाय पोस्ट आपके घर पहुंच जाता था, लेकिन अब बाय पोस्ट घर नहीं जाता है, अब आपको सीटेट का सर्टिफिकेट ऑनलाइन मिलता है। तो ऑनलाइन सीटेट का सर्टिफिकेट निकालने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा digilocker पर। digilocker जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने digilocker को ओपन करके रखा है। यहाँ पर आपको करना होगा रजिस्टर्ड। जैसे यहाँ लिखा है साइन अप, साइन अप पर हम क्लिक करते हैं तो कुछ डिटेल्स को मांगता है, उन डिटेल्स को आपको फिल करना है। इन डिटेल्स को फिल करने के बाद में आपका जो digilocker पे सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड होगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, digilocker पे एक आईडी बनाते हैं, उसके बाद में रजिस्टर्ड होने के बाद हम चलते हैं सर्टिफिकेट डाउनलोड करने की तरफ। तो देखते हैं सबसे पहले digilocker रजिस्टर्ड करते हैं। जैसा देख पा रहे हैं खुला हुआ digilocker, लिखा है फुल नेम, यहाँ आपको अपना नाम लिखना है। नाम सेम उसी प्रकार लिखना है जैसा कि आपके आधार कार्ड पर आपका नाम लिखा हुआ है। आपको यहाँ सेलेक्ट करना है डेट ऑफ बर्थ, फिर भरना है मेल फीमेल जो भी आपके ऊपर लागू होता है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, और यहाँ पर आपको 6 डिजिट का कोई पिन बना लेना है। फिर करना है सबमिट। अब डिटेल्स को फिल करने के बाद में हम करेंगे सबमिट। सबमिट पर क्लिक करें तो एक ओटीपी आपके मोबाइल पर जाएगा, जो आपके आधार पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर उसी पर एक ओटीपी जाता है। उस ओटीपी को यहाँ डालकर हम सबमिट करते हैं। फिर यहाँ से हम सबमिट करते हैं। सबमिट क्लिक करने पर ये डिटेल्स आगे बढ़ जाती है। यहाँ पर आपको भरना है अपना आधार नंबर, इसमें आपको अपना आधार नंबर देना है यहाँ से। अब यहाँ से हमें करना है नेक्स्ट। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो फिर एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर जाता है जो रजिस्टर्ड है आधार कार्ड पर। अब रजिस्ट्रेशन के बाद हमें करना है इसको लॉगिन। यहाँ जैसा कि देख पा रहे हैं मोबाइल नंबर या आप आधार नंबर, इनमें से किसी से आपको करना है लॉगिन। आधार नंबर चुनेंगे तो आपको आधार नंबर भरना है और उसके बाद जो आपने पिन बनाया है सिक्योरिटी पिन, उसे आपको भरना है और साइन इन कर लेना है। तो यहाँ से इसको हम डाल के आगे बढ़ते हैं। अब लॉगिन करने के बाद भी हमको एक ओटीपी जो है अपने मोबाइल नंबर पे आएगा उसे भरना है। यहाँ पर उस ओटीपी को डालेंगे और फिर हम सबमिट कर लेंगे। यहाँ से सबमिट करने के बाद हमारा अकाउंट ओपन हो जाएगा। अब कुछ इस तरीके से हमारा जो अकाउंट है लॉगिन होकर आ जाएगा। अब यहाँ से आपको जाना है इशूड डॉक्यूमेंट्स में, यहाँ पर हमें क्लिक करना है इशूड डॉक्यूमेंट्स। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे इशूड डॉक्यूमेंट में, तो यहाँ पर इशूड डॉक्यूमेंट में लिखा है गेट मोर इशूड डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद में करना क्या है, हमें यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, बहुत सारे स्टेट की डिटेल्स दिखाई देंगी। जैसे आपको यहाँ से पैन वेरिफिकेशन करना है, कोविड सर्टिफिकेट डाउनलोड करना, high school marksheet, 12 marksheet, driving licence, ration card, ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। अब हमें निकालना है सीटेट का सर्टिफिकेट और मार्कशीट। तो इस सर्च डॉक्यूमेंट्स में लिखेंगे हम सीटीईटी। जैसे आप सीटीईटी लिखते हैं और उसके बाद करते हैं सर्च, तो नीचे देख पा रहे हैं लिखा हुआ है, दो चीज़ें लिख के यहाँ पर आई हैं। यहाँ लिखा हुआ है टेस्ट सर्टिफिकेट और मार्कशीट। अब हमें निकालना है सर्टिफिकेट, तो हम क्लिक करते हैं सर्टिफिकेट पर। सर्टिफिकेट पर क्लिक करने के बाद होता है कि आपका नाम जो भी दिया गया है वो नाम यहाँ पर लिख कर आ जाएगा। आप अपना रोल नंबर भरेंगे यहाँ से, और रोल नंबर भरने के बाद में आपको सेलेक्ट करना है कि आपको जो ईयर मंथ था क्या है। जैसे कि जो आपका ईयर मंथ था उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से, और उसके बाद करना है ओके। फिर यहाँ हमें रोल नंबर को फिल करना है। अब यहाँ से हम गेट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे और थोड़ी देर बाद जो होगा हमारा जो सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर डाउनलोड होने के लिए आ जाएगा। यहाँ नीचे देख पा रहे हैं लिख कर आ गया यहाँ पर टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट सर्टिफिकेट। इस पर जैसे हम यहाँ डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और पीडीएफ में चाहिए आपको कि एक्सएमएल में चाहिए या जेएसओन में चाहिए, तो आप जैसे चाहते हैं इस मोड में इस पर क्लिक करेंगे। हमें पीडीएफ में चाहिए, पीडीएफ पे क्लिक करते हैं और क्लिक करते ही डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ से हम इसे ओपन कर पाएंगे। यहाँ से देख सकते हैं सर्टिफिकेट हमारा जो है सीटेट का ये डाउनलोड होकर आ गया। तो इस तरीके से अपना आप सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। और यहीं से आप मार्कशीट अगर लोड करना चाहते हैं तो मार्कशीट भी लोड कर सकते हैं। यहीं पर आपको जाना है इशू डॉक्यूमेंट्स में और इशू डॉक्यूमेंट में क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से हम सर्च करेंगे, सर्च इशू डॉक्यूमेंट्स, और इशू डॉक्यूमेंट यहाँ फिर हमें लिखना सीटेट, और सीटेट जैसे आप लिखते हैं तो उसके जस्ट नीचे आ जाता है यहाँ पर मार्कशीट लिखा हुआ है। मार्कशीट पे क्लिक करना और भरना आपको रोल नंबर यहाँ पर, और फिर यहाँ से हमें गेट डॉक्यूमेंट्स पे कर देना है। टेस्ट मार्कशीट भी यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगी। थोड़ी देर बाद क्या होता है कि डाउनलोड होकर आपके सामने आ जाएगा। फिर यहाँ जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमारी मार्कशीट जो है वो भी यहाँ से डाउनलोड होकर आ जाएगी। तो आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। देख पा रहे हैं यहाँ से मार्कशीट भी आपकी आ जाती है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ डाउनलोड कर लेंगे, डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और कोई नाम देकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग घर बैठे अपना सर्टिफिकेट जो है सीटेट का जो आपने पेपर दिया है उसका डॉक्यूमेंट्स का, सीटेट एग्जाम का आप सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरीके से घर बैठे आप आसानी से दोस्तों इसे निकाल सकते हैं। तो ये था वीडियो जिसमें आपने सीखा कि सीटेट का हम सर्टिफिकेट और मार्कशीट कैसे डाउनलोड करेंगे। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।